मैगासेसे पुरस्कार विजेता और जल पुरुष के नाम से विश्वविख्यात राजेंद्र सिंह और फिल्म अभिनेत्री युविका चौधरी की उपस्थिति में डॉक्यूमेंट्री फिल्म Chambal ki Chitthi को आधिकारिक तौर पर जयपुर के Entertainment Paradise में 3 मई को लॉन्च किया गया है। वहीं मुख्य अतिथि के रूप में कार्यक्रम की शोभा बढ़ाई राजेंद्र सिंह ने, जो एक प्रसिद्ध पर्यावरणविद और कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कारों से सम्मानित शख्सियत हैं। बता दें कि राजेंद्र सिंह 46 साल से जल संरक्षण के लिए कार्य करते आ रहे हैं। वहीं बता दें कि युविका चौधरी 2 दशक से अभिनय के क्षेत्र में जाना माना चेहरा है और कई बॉलीवुड फिल्म्स, टीवी सीरीज के लिए काम कर चुकी हैं। वहीं Chambal ki Chitthi के सामाजिक कार्यकर्ता रामनिवास मीना, जो ERCP को लेकर जमीनी स्तर पर संघर्ष कर रहे हैं और लोगों को जागरूक करने का प्रयत्न भी कर रहे हैं। वहीं उनके इसी प्रयास और पूर्वी राजस्थान के 13 जिलों के नागरिक की आस बनकर आई है ये Chambal ki Chitthi. वहीं सामाजिक कार्यकर्ता रामनिवास मीना ने क्या कुछ बताया, सुनिए जरा।
Rajasthan के लिए नैतिक रूप में और न्यायिक रूप में एथिकली एंड जस्टिस की दृष्टि से बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारा Rajasthan बड़ा राज्य है और जनसंख्या भी ज़्यादा है और भारत सरकार की जो जल नीति है उन सब का कहना है कि जल पर भारत के हर नागरिक का समान अधिकार है। तो समान अधिकार है तो फिर हमें जो हमारा पानी पर हक है वो हमें मिलना चाहिए। और चंबल का जो भी बेसिन एरिया है उसमें सबसे ज़्यादा Rajasthan का बेसिन एरिया है। तो Rajasthan जितना पानी चंबल को देता है उतना पानी उपयोग नहीं करता। र-, सबसे बड़ा राज्य है Rajasthan का जो चंबल नदी को पर्याप्त जल देता है, उतना जल Rajasthan को मिलना चाहिए उपयोग के लिए। इस दृष्टि से मैं नैतिक तौर पर इस आंदोलन को, अ, ठीक मानता हूँ। नहीं तो आप जानते हैं मैं पिछले 20 सालों से लिंकिंग ऑफ रिवर का और बड़े डैम का जिसमें डिस्ट्रक्शन और डिजास्टर है उसका विरोध ही करता रहा हूँ और, और वो सुना भी है सरकारों ने जब मैं था लिंकिंग ऑफ रिवर पर। पर मैं इसको थोड़ा अलग तरह से देखता हूँ। Rajasthan राज्य जिसके पास अपना पानी नहीं है उसको आखिर पानी चाहिए, खेती के लिए भी चाहिए, जीवन के लिए भी चाहिए। जल हमारा जीवन भी है, जीविका भी है और ज़मीर भी है। इसलिए हमारे ती-, ज़मीर के लिए, हमारे जीवन के लिए और हमारी जीविका के लिए यदि हमें जल नहीं मिलेगा तो कैसे होगा। ये बात अलग है कि जहाँ मैंने अभी भी चंबल के बेसिन में जहाँ, अ, काम किया है वहाँ मरी हुई नदियों को जिंदा किया। से चंबल की जो नदी है शेरनी नदी, गंभीर की जो नदी है महेश्वरा नदी, वो नदी पिछले 30 सालों में जो, जो, जो जिनमें बिल्कुल पानी नहीं था वहाँ पर हमने काम करके नदियों को जिंदा किया। और ये एक दुनिया में जहां अब जलवायु परिवर्तन का संकट बढ़ रहा है, धरती को बुखार चढ़ रहा है, मौसम का मिजाज बिगड़ रहा है, उस सब के समाधान दुनिया में यही है कि सामुदायिक विकेंद्रित जल प्रबंधन हो, उससे हरियाली बढ़े, लोग खेती करें और ये जो खेती में जो जीवन है वो ही भारत के लिए सबसे सनातन विकास का रास्ता है, उसी से आगे चलेगा। इसलिए मैं इस आंदोलन को यूं ठीक मानता हूं कि हमारे पास एक प्रतिशत रेनफॉल है, हम पाँच प्रतिशत हमारे पास पॉपुलेशन है, सोलह प्रतिशत हमें हमारा एरिया है, तो भाई हमें जो न्याय है वो न्याय तो मिलना ही चाहिए। इसलिए मैं इस, इस, इसको उचित मानता हूँ।
ERCP आंदोलन में आपकी भूमिका किस तरह से रहेगी और क्या?
मेरी, मेरी भूमिका यही रहेगी कि मैं उसको नैतिक मानता हूँ, बाकी मैं आंदोलन वाला आदमी नहीं हूँ। मैंने तो अपनी ज़िंदगी में पिछले 45 सालों में इस भारत की भूमि पर और दुनिया में और दूसरे देशों में भी सत्रह नदियों को जिंदा किया है। तो मेरा काम है जो नेचर ने हमें दिया है उसका ठीक से प्रबंधन करें और उसका उपयोग करें। पर इस आंदोलन को मेरा समर्थन है, मैं इसको नैतिक तौर पर अच्छा मानता हूं, क्योंकि ये हमारे पानी का जो हक है, पानी का जो हमारा अधिकार है, उसको पाने की लड़ाई है, इसलिए ये सफल होना चाहिए।
वहीं आपको बता दें कि इसी प्रयास में सामाजिक कार्यकर्ता रविंद्र मीना भी लगे हुए हैं, जो गांव-गांव जाकर लोगों को ERCP से अवगत कर रहे हैं और उसके लाभ को लेकर जागरूक भी कर रहे हैं। वहीं सामाजिक कार्यकर्ता रविंद्र मीना ने क्या कुछ कहा, सुनिए जरा।
दौर चल रहा है वो किसानों को या आम आदमी को समझाइश का दौर चल रहा है कि ERCP क्या है और पानी की आपको कितनी ज़रूरत है और ये पानी आपको कैसे मिल सकता है, ये ERCP क्या है। हम इस बात को आम आदमी को समझाते चले आ रहे हैं। एक साल हो गया, हमने उसी की लिंक में ये फिल्म डॉक्यूमेंट्री जो है वो तैयार कराई है कि भाई पानी की समस्या को आम आदमी समझ सके और वो जो पानी का कहिए कि मुद्दा है, आंदोलन है या इसके, इसकी स्वीकृति के बारे में जो काम किए जाएं, उस पर पहले आम आदमी को ये समझ होनी चाहिए कि आखिर में मुद्दा है क्या। तो ये उसी क्रम में एक फिल्म जो डॉक्यूमेंट्री ये बनाई गई।
Rajasthan की प्यास भी बुझेगी, सिंचाई।
वैसे आपको बता दें कि डॉक्यूमेंट्री Chambal ki Chitthi आर्यन प्रोडक्शन की प्रोड्यूसर डायरेक्टर Renu Negi और निर्देशक सुनील मेहता के निर्देशन में बनी फिल्म है। वैसे बता दें कि इस डॉक्यूमेंट्री का मकसद सिर्फ ये सच सामने लाना है कि पूर्वी Rajasthan के तेरह जिलों में सूखे की समस्या को दूर करने के लिए ERCP और चंबल का पानी सिर्फ एक उपाय है। वैसे जल संरक्षण को लेकर जो लोग और सामाजिक कार्यकर्ता जमीनी स्तर पर संघर्ष कर रहे हैं, उन लोगों की काफी सराहना की जानी चाहिए। साथ ही डॉक्यूमेंट्री Chambal ki Chitthi एकमात्र फिल्म नहीं है, एक सच्ची घटना है जो लोगों के लिए एक उम्मीद बनकर आ रही है। फिलहाल आपको खबर कैसी लगी अपनी राय जरूर बताइएगा। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहें janhit times के साथ।